Hello guys, good evening and welcome back to my channel and you are watching troubleshooter vlogs. Time हो रहा है अभी रात का साढ़े दस, डेट ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ जनवरी। तो आज का जो ये वीडियो है ये होने वाला है राइडिंग बूट्स के ऊपर कि मैंने एक राइडिंग बूट्स लिए थे, वो कौन से लिए थे ऊपर यहाँ पे लिंक आ रही होगी आई बटन पे, यहाँ पे पहले वीडियो देखना कि मैंने कौन से शूज़ लिए थे। तो मैं बात कर रहा हूँ, मैंने जो बूट्स लिए थे वो थे अपने रॉयल इनफील्ड के बूट्स रहते हैं, highankleboots थे, कुछ साढ़े पाँच हज़ार रुपये उनका प्राइस था। मेरे को वो शूज़ डिस्काउंट में कुछ चार हज़ार दो सौ रुपये कुछ समथिंग के मेरे को पड़े थे। और मैं ये वीडियो क्यों बना रहा हूँ बताता हूँ आपको कि जो ये शूज़ थे ना, मैं आपको इस शूज़ का review देने वाला हूँ कि इनफील्ड के शूज़ कितने अच्छे थे, कितने रिलायबल थे, बाकी इनमें किस किस प्रकार की दिक्कतें मेरे को हुई हैं। तो यदि पहली बात करें ना, तो मेरे को लगा था कि जैसी क्वालिटी वुडलैंड देता है, राडो देता है, ली कूपर देता है, क्योंकि ये जो बूट्स है ना, ये मैंने बहुत टाइम तक पहने हुए हैं। दो हज़ार आठ से मतलब मैं बूट्स पहनता हुआ आ रहा हूँ मैं, मतलब मेरे को कुछ बूट्स पहनते मेरे को पंद्रह साल कुछ हो रहे हैं। तो मेरे को लगा था कि जो रॉयल इनफील्ड के जो ये जो highankleboots है ना, ये थोड़े अच्छे होंगे, थोड़े कम से कम ही चलेंगे, क्योंकि जब आप इतना पैसा इन्वेस्ट करते हो ना किसी शूज़ के ऊपर कि चार हज़ार रुपये, साढ़े चार हज़ार रुपये आप लगाओ, तो आप चाहते हो कि शूज़ मिनिमम चार साल तो चलें चलें। और मैं बता दूं कि जो ये बूट्स है ना, इनको मैंने लिए मेरे को दो साल हो चुके हैं और इन बूट्स को मैंने ना कंटिन्यूसली पहना है, मतलब सुबह से लेकर शाम तक मैं कहीं भी जा रहा हूँ, कुछ भी कर रहा हूँ, उसमें मैंने ये शूज़ पहने हैं। और अभी तक मैंने जितनी भी राइड्स वगैरह करी है ना, उस सब में मैंने ये शूज़ ही पहने हैं। तो ये मेरा ओपिनियन है, आपका ओपिनियन इस चीज़ में अलग हो सकता है। तो ये जो मैं बूट्स के बारे में बता रहा हूँ ना, मैं इनसे हाईली डिसअपॉइंटेड हूँ। अब वो क्यों हूँ आपको मैं सीधे दिखाता हूँ उस चीज़ को। तो देखिए, ये जो बूट्स थे ये मेरे को लिए दो साल कंप्लीट हुए हैं कुछ अभी। और ये देख रहे हो आप, ये कुछ बूट है, ये सब बूट की क्वालिटी है, लेदर क्वालिटी बूट्स की ना इस बहुत मतलब इसकी बेकार बोलूँगा मैं, क्योंकि एक साल ही के अंदर में ना इसका जो ये वाला पार्ट आप देख रहे हो, ये ये वाला, तो तो ये जो पार्ट आप देख रहे हो ना, इस पार्ट को मैंने ठीक कराया। फिर उसके बाद पिछले एक साल से ना ये जो देख रहे हो आप, ये इधर से ये शूज़ फट गया, यहाँ से ये फट गया, इसके बाद मैंने इसको ठीक कराया, उसके बाद ये फिर फट गया। तो इस चीज़ को लेकर मैं हाईली डिसअपॉइंटेड हूँ कि चार साढ़े चार हज़ार रुपये मैंने इनफील्ड के शूज़ में लगाए और ये शूज़ दो साल के अंदर बोल गए।
तो इस चीज़ को लेकर ना मैं काफ़ी परेशान था कि यार फिर से अब एक नए शूज़ ख़रीदने पड़ेंगे, पर मैं अब इस शूज़ को रिकमेंड मैं नहीं कर रहा। अब मेरे को वही लग रहा है ना कि अब फिर से दोबारा मेरे को बूट्स ख़रीदने पड़ेंगे, पर इस बार मैं क्या करने वाला हूँ ना कि इस बार मैं वुडलैंड या फिर राडो के शूज़ में लेने वाला हूँ। अभी इनको मैं फेंकने वाला तो नहीं हूँ, तो इन शूज़ को ना मैं ठीक करा कर अभी मैं इनको और यूज़ करूँगा, क्योंकि मेरे को इससे पूरे पैसे अपने निकालने हैं। तो अब राइड्स वगैरह मेरी जहाँ भी जो भी होंगी उनमें मैं ये पहन के जाऊँगा। इसके अलावा मेरे को डेली यूज़ के लिए शूज़ ख़रीदने पड़ेंगे। अब मैं कौन सा शूज़ लूँ ये मेरे को एक बार आप लोग रिकमेंड कर दो, पर मैं highankleboots ही पहनूंगा। मेरे दिमाग में वुडलैंड चल रहा है, राडो है, ली कूपर है, तो आप लोग बताना। तो देखते हैं कौन सा शूज़ मेरे को लेना है। अब देखते हैं कि इस महीने लेना है कि अगले महीने लेना है। बाकी इस शूज़ को लेकर तो मैं बहुत ज़्यादा डिसअपॉइंटेड हूँ। यदि ये शूज़ आप लोग में से कोई भी यूज़ कर रहा है तो प्लीज़ मेरे को बताइए कि इस शूज़ के ऊपर आपका review क्या है, कमेंट करके मेरे को बताइए कि जो समस्या मेरे को आ रही है समस्या आपको भी आ रही है। बाकी मैं बोल दूं कि इस शूज़ को यदि आप ले रहे हैं ना तो इस शूज़ को आप दो साल के हिसाब से लीजिए कि आपको फिर इसके बाद नए शूज़ खरीदने पड़ेंगे। और यदि आप पार्टीज़ वगैरह में जाना चाह रहे हैं पहन के ना, उसके लिए ठीक है, पर डेली यूज़ यदि आप इनका कर रहे हैं ना तो ये शूज़ एक साल सवा साल के अंदर ये शूज़ बोल जाएंगे आपके। तो ये था कुछ इन शूज़ का review. वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, Subscribe करें चैनल को। मिलते हैं आपसे बहुत जल्द एक नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए अपना ध्यान रखें, माता पिता का ध्यान रखें, उनकी बात माने, फ़ायदे में रहेंगे और believe in yourself. Bye bye.